नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel निस्वार्थ ज्ञान पर। दोस्तों, अगर आपके जीवन में पैसे की कमी है, घर में कई प्रकार की बीमारियां लोगों को लग चुकी है जो सही नहीं हो पा रही है, या फिर आप मेहनत बहुत करते हैं और उतना धन नहीं कमा पाते हैं जितनी आपकी जरूरत है, घर में सुख शांति नहीं है, तो आज का वीडियो ध्यान से जरूर देखना, क्योंकि आपके दैनिक जीवन में यह बातें बहुत काम आने वाली हैं। आपके जीवन में चल रही सारी समस्याएं अब खत्म होने वाली है। इस वीडियो में वह जानकारी आपको बताई जाएंगी जो कि आपके दैनिक जीवन के लिए जानना अत्यंत आवश्यक है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यह चैनल हिंदू देवी देवताओं से संबंधित है। अगर आप वाकई में हिंदू देवी देवताओं को मानते हैं, भगवान शिव शंकर भोलेनाथ को मानते हैं, तो इस वीडियो को तुरंत लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में इस पौधे को देख पा रहे हैं, इस पौधे को कभी ना कभी आपने देखा तो जरूर होगा, बहुत नजरअंदाज भी कर दिया होगा, या फिर यह पौधा आपकी जमीन पे उगा होगा और आपने इसे उखाड़ कर फेंक दिया होगा। तो सावधान हो जाइए, इस पौधे को बहुत ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आज के बाद आप ऐसा नहीं करेंगे। बिल्कुल सही सुना दोस्तों, इस पौधे के अगर आपने चमत्कारी गुण, आयुर्वेदिक गुण और तांत्रिक गुण जाने लिए, तो आप इस पौधे को अपनी दिनचर्या के काम में लेकर आएंगे। सर्वप्रथम आपको एक बात बता दें, इस पौधे में भगवान विष्णु, शिव, शंकर, भोलेनाथ का वास होता है और इसकी जड़ में माता गंगा का आशीर्वाद होता है, माता गंगा का वास भी होता है। दोस्तों, आप अपने जीवन में दरिद्रता से परेशान हैं, दरिद्रता और गरीबी को इस पौधे के दम पर आप अपने जीवन से हमेशा हमेशा के लिए मिटा सकते हैं। आपके पास धन नहीं आ रहा है, धन आने के मार्ग इस पौधे के दम पर खुल सकते हैं। आपको बता दें, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिल सकता है इस पौधे के माध्यम से। बस इस पौधे के चमत्कारिक गुण को आप सब जान लीजिए और आपके जीवन में आ रही समस्याओं का समाधान यही पौधा आपको देगा। इस पौधे के गुण जानने के बाद आपको बता दें, इस पौधे को कई जगह लटजीरा, चिड़चिड़ा, पोंगा के नाम से जाना जाता है। आप भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं, इससे फर्क नहीं पड़ता। इस पौधे के गुण को आप जानने के बाद इसका नाम आपके राज्य में कुछ भी हो, परंतु अगर आप इस पौधे को पा गए और इसकी तांत्रिक चमत्कारों को अपनाएं तो आप लोग बहुत अमीर बन सकते हैं। दरिद्रता से आप लोगों की हमेशा हमेशा के लिए छुट्टी हो जाएगी। आपको आपके भाग्य का साथ मिलने लगेगा। और सबसे जरूरी बात, अगर आप लोग नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपको नौकरी नहीं मिल पा रही थी, तो यह समस्या भी हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। कहने का तात्पर्य है, आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपके तारे आपके साथ रहेंगे और आपके जो नौ ग्रह है वह हमेशा के लिए आपके खुद के हो जाएंगे। क्योंकि हिंदू पुराण के हिसाब से आप अपने जीवन में अगर सफल बनना चाहते हैं तो आपको नौ ग्रहों की समस्या समाप्त करनी होगी।
दोस्तों, इस पौधे को लटजीरा कई जगह कहा जाता है और कई जगह इसे आऊंगा भी कहा जाता है, लेकिन आयुर्वेदिक किताबों में इसको अपमार्ग कहा जाता है। अपमार्ग एक संस्कृत शब्द है जिसका मतलब यह होता है उल्टा चलने वाला, क्योंकि इस पौधे की जो सबसे खास बात होती है वह यह होती है कि इसके जो बीज होते हैं वह उल्टी तरफ उगते हैं। मतलब जो एक सामान्य पौधा आप लोगों ने देखा होगा या फिर फूल पौधे देखा होगा तो उनमें जो बीज होते हैं वो हमेशा सामने की तरफ होते हैं, परंतु इसके विपरीत इस पौधे में बीज उल्टी तरफ होते हैं, जिसका मतलब यह है ये अपमार्ग पौधा है। आपको अगर नहीं पता तो बता दें, हिंदू ग्रंथों में साफ साफ लिखा हुआ है, जब धरती पर अमृत गिरा था तो अमृत की कुछ बूंदें इस पौधे पर भी गिरी थी। मतलब यह कि यह अकेला पौधा है जिस पर अमृत की कुछ बूंदें गिरी थीं। आपको बता दें, तांत्रिक पढ़ाई के हिसाब से या हिंदू पुराण के हिसाब से शनि देव बाबा और माता गंगा का वास इस पौधे पर होता है। अमृत की कुछ बूंदें भी इस पौधे पर पड़ चुकी है। तो अगर हम हिंदू पुराण को और आयुर्वेदिक पढ़ाई को जोड़ दें तो इसके कई गुण और फायदे मिल सकते हैं। बस आपको इसका सही फायदा पता चलना चाहिए और सही तरीके से आजमाए गए उपाय आपके जीवन में आपको फायदा दिला सकते हैं। जो आप लाख रुपए खर्च करके भी फायदा नहीं पाएंगे वह इस वीडियो में आपको जानकारी मिलेंगी। बस आपको अपने जीवन के कुछ मिनट इस वीडियो को देना है और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां आएंगी। पैसों की समस्या हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। अब दोस्तों, आपके मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा कि आखिर हमें इस पौधे के बारे में इतनी जानकारी कैसे है। तो दोस्तों, आपको बता दें, इस वीडियो में जो भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं वह संत बाबा नागा बाबा से ली हुई जानकारी है। हमने आयुर्वेद की पढ़ाई में भी इसके बारे में पूरी तरह पढ़ा है, पूरा ज्ञान एकत्रित किया है, तब हम आपको इसकी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। दोस्तों, आपको एक बात बता दें, आप एक बात जानकर बहुत दुखी हो जाएंगे। हमारी जो भारत माता है, इस भूमि पे वह पौधे उगते हैं जिनको आयुर्वेद में बहुत ही उच्च स्थान दिया गया है। बल्कि विदेश से जो लोग आते हैं वो हमारे भारत से इन पौधों को ले जाकर विदेश में इसका रोज उपयोग करते हैं, परंतु हम भारतीय लोग इन पौधों की सही जानकारी ना प्राप्त करने की वजह से इनका लाभ नहीं ले पाते हैं। इसीलिए दोस्तों, आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें। अब हम आपको बता दें, या जो पौधा होता है इसके दो विशेष तत्व होते हैं। पहला यह है कि यह पौधा बीमारियों के काम में आता है। दोस्तों, अगर आपको गाठिया बीमारी है, कहने का तात्पर्य है गाठिया एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें आपके पैर, हाथ, इन सब में बहुत ही तेज दर्द होता है। और कहा जाता है कि गाठिया का कोई भी इलाज नहीं है, केवल गाठिया को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों में बताया गया है कि अपमार्ग के इस पौधे का उपयोग करके आप अपने जीवन में गाठिया, डायबिटीज और माइग्रेन जैसी बीमारी का इलाज कर सकते हैं। तो आखिर किस तरीके से इसका उपयोग करना है? लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव। साथ में अगर आपकी कोई मनोकामना है तो वो भी कमेंट बॉक्स में लिखें।
ताकि भगवान शिव शंकर भोलेनाथ आपकी कृपा को पूरा करें। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, गाठिया माइग्रेन जैसी बीमारियों में इस पौधे की जड़ का विशेष लाभ मिलता है। अगर आप गाठिया या फिर माइग्रेन जैसी बीमारी से जूझ रहे हैं तो आपको इस पौधे की जड़ को लेके आना है और इसकी जड़ को मिक्सी में या फिर आपको इसके पीस के इसका पाउडर बना लेना है। साथ में जब भी रात के सोते समय आप दूध पिएंगे तो इसके एक चम्मच पाउडर आपको दूध में मिला देना है और मात्र 30 दिन तक इस प्रक्रिया को अपनाना है। दोस्तों, विश्वास मानिए, माइग्रेन एक ऐसी बीमारी है जिसमें नसों में दर्द होता है, सिर का दर्द होता है। ये सारी समस्याएं 30 दिन के अंदर समाप्त हो जाएंगी। और दोस्तों, गाठिया में आपके पैरों में अत्यधिक दर्द होता है, हाथों में दर्द होता है, यह दर्द हमेशा हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। अगर विश्वास नहीं आता तो खुद इसका एक बार प्रयोग करके देखें और कमेंट बॉक्स में बताइएगा भारत के किस राज्य के आप निवासी हैं। साथ में क्या आपके राज्य में या अपमार्ग का पौधा आपको मिला है कि नहीं। अब दोस्तों, इसकी तांत्रिक विद्या के बारे में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, हम जैसा कि आपको पहले ही बता चुके हैं कि मां लक्ष्मी, शनिदेव भगवान और भगवान शिव शंकर भोलेनाथ की कृपा इस पौधे पर बनी रहती है। और आपको मैंने बताया कि अमृत की कुछ बूंदें भी इस पौधे पर गिरी थी। इसीलिए दोस्तों, अगर आप मेहनत करते हैं परंतु आपको उस मेहनत के प्रति उतना पैसा नहीं मिल पाता जितनी आपकी जरूरत है, आप नाखुश हैं तो आपको कुछ नहीं करना है। हम जो आपको तांत्रिक विद्या बताने जा रहे हैं, मात्र पंद्रह दिन इसको आजमाइए। जी हां दोस्तों, अगर आप कोई नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, अपने घर में कोई तिजोरियों में पैसा रखते हैं, तो इस पौधे की जड़ को लेकर आपको आना है और इस पौधे की जड़ को आपको एक छोटे से मिट्टी के कलश में रख देना है और उस कलश में आपको चावल की कुछ बूंदें भी डाल देनी है। साथ में आपको सिंदूर भी डालना है और आपको एक मंत्र का जाप करना है। ओम नम शिवाय, ओम नम शिवाय, ओम नम शिवाय। दोस्तों, तीन बार इस मंत्र का जाप करके यह कलश आपको उस तिजोरी में रख देना है जहां पर आप पैसा इकट्ठा करते हैं और पंद्रह से लेकर बीस दिन तक आपको ऐसे ही रखे रहने दे। आप अपने जीवन में देखेंगे कि जो आप मेहनत करते थे उसके बराबर या उससे ज्यादा धन आपके जीवन में आने लगेगा और जो धन आएगा वो टिकेगा भी, क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो धन तो प्राप्त कर लेते हैं लेकिन धन नहीं टिक पाता, क्योंकि उन पे मां लक्ष्मी की कृपा नहीं होती है। इसीलिए अगर आप इस पौधे की सही विद्या प्राप्त करके इसको तिजोरी में रखते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, कलश में चावल और सिंदूर रख के ओम नम शिवाय का जाप करना है, तो भगवान शिव शंकर भोलेनाथ के अलावा मां लक्ष्मी की भी कृपा आप पे बनेगी। दोस्तों, आशा करता हूं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप वाकई में भगवान शिव शंकर भोलेनाथ और मां लक्ष्मी को मानते हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।